स्टूडेंट्स, आइए आज हम बिजनेस स्टडीज़ का एक नया चैप्टर शुरू करते हैं और इस चैप्टर का नाम है अंतर्राष्ट्रीय व्यवसाय, जिसे हम इंग्लिश में कहते हैं international business. International मतलब अंतर्राष्ट्रीय, सिंपल आप जैसे हिंदी में अगर इसे ट्रांसलेट करें तो हम अंतर्राष्ट्रीय कह सकते हैं। अंतर्राष्ट्रीय का मतलब जब एक देश दूसरे देश के साथ या एक देश कई देशों के साथ या कई देश अलग-अलग देशों के साथ जब व्यवसाय करते हैं तो हम उसे अंतर्राष्ट्रीय व्यवसाय कह सकते हैं या कहते हैं। हम इसे इस तरीके से भी कह सकते हैं कि जब दो देशों के मध्य किसी भी तरह की व्यावसायिक गतिविधियाँ होती हैं तो वहाँ पर जो होता है अंतर्राष्ट्रीय व्यवसाय पाया जाता है। अगर हम देखें तो इस अंतर्राष्ट्रीय व्यवसाय ने, जिसे हम एक ग्लोबल एक्टिविटी भी कह सकते हैं, जिस वजह से इस पूरे ग्लोब को यानी इस पूरे देश को या विभिन्न देशों को मिलाकर हम कह सकते हैं एक छोटे से गांव के रूप में बदल दिया है। इसे हम ग्लोबल विलेज भी कह सकते हैं, क्योंकि आज जो तकनीकें अवेलेबल हैं उनका उपयोग करके अंतर्राष्ट्रीय रूप से हम क्या कर रहे हैं, बिजनेस कर रहे हैं या व्यवसाय कर रहे हैं। इससे पहले हमने इंटरनल ट्रेडिंग जाना, जिसे हम आंतरिक व्यवसाय भी कहते हैं, जिसमें हमने यह देखा कि किस तरीके से कोई भी एक देश अपने देश के अंदर ही व्यवसाय को पूरा करता है। आज हम ठीक उसी के विपरीत इस जो चैप्टर है उसमें जो है अंतर्राष्ट्रीय व्यवसाय का अध्ययन करेंगे। अब आगे बढ़ते हैं और अंतर्राष्ट्रीय व्यवसाय के अध्ययन के अंतर्गत हमें सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ समझने की ज़रूरत है कि ये जो अंतर्राष्ट्रीय व्यवसाय है ये क्यों किया जाता है। देखिए, कुछ सिंपल सी चीज़ें हैं या कुछ सिंपल से कॉन्सेप्ट हैं जिनको आप यह सोच सकते हैं कि हर देश अपने आप में यूनिक है, है ना। हर देश में हर प्रकार के संसाधन, स्पेशली प्राकृतिक संसाधनों की अगर हम बात करें तो वो नहीं मिलते। मतलब हर देश अपने आप में एक यूनिकनेस से भरा हुआ है। वो नेचुरल रिसोर्सेज की बात करें या प्राकृतिक साधन की बात करें तो हर देश अपने अपने रूप में अलग तरीके से प्राकृतिक संसाधनों से भरपूर भरा हुआ। मतलब मान लीजिए किसी देश में कुछ एक विशेष प्रकार का रॉ मटेरियल या कच्चा माल प्राप्त होता है जिससे कि उस तरह की वस्तुओं को बनाया जा सकता है। लेकिन वही कच्चा माल दूसरे देश में कम मात्रा में प्राप्त होता है या नहीं प्राप्त होता है। लेकिन अगर हम ग्लोबल बात करें तो आज जो बिज़नेस इतना ऊँचे लेवल पे बढ़ गया है तो ग्लोबल बिज़नेस की वजह से हर देश में हर चीज़ की या हर वस्तु की आवश्यकता है। तो ये जो ग्लोबल बिजनेस होता है, ये हम कह सकते हैं केवल वस्तुओं के लिए नहीं होता या सेवाओं के लिए नहीं होता, ये इसके अलावा अन्य भी कई चीज़ों पर किया जाता है, जिसके बारे में इस अध्याय में हम आगे चलकर पढ़ेंगे। हम बात कर रहे हैं कि ये जो अंतर्राष्ट्रीय व्यवसाय है, ये किन कारणों से इसकी आवश्यकता पड़ती है। तो जैसे मैंने पहले बताया कि बिकॉज़ ऑफ नेचुरल रिसोर्सेज हम पहला रीज़न बता सकते हैं कि हर देश में प्राकृतिक संसाधन अलग-अलग रूप में पाए जाते हैं। किसी देश में कुछ अलग मिलता है और उसकी जो रॉ मटेरियल की क्वांटिटी है वो अच्छी तरीके से मिलती है, तो दूसरे ही देश में वो रॉ मटेरियल उतनी अच्छी क्वालिटी और क्वांटिटी में नहीं मिलता। तो जो फाइनल गुड या अंतिम उत्पाद उस रॉ मटेरियल से बनता है उसको आयात या निर्यात करके क्या किया जाता है, इस तरह के INTERNATIONAL BUSINESS का रूप दिया जाता है। अगर हम अपने ही देश भारत में देखें, जो कि अभी विकासशील है या अर्ध विकसित है हम कह सकते हैं, ये जो है हमारे देश जो है पूरी तरह जो है एग्रीकल्चर पर डिपेंडेंट है या कृषि पर निर्भर है हम कह सकते हैं। तो हमारे देश में कृषि से रिलेटेड जितनी भी वस्तुएँ हैं, चाहे वो प्याज हो, सब्जियाँ हो, धान हो, दालें हों, ठीक है, तो इस तरह की जो चीज़ें हैं वो प्रचुर मात्रा में पाई जाती हैं। अब कई ऐसे देश हैं जहाँ पर इन वस्तुओं की उपलब्धता कम है और इन वस्तुओं में जो क्वांटिटी हमारे देश में पाई जाती है और क्वालिटी मतलब गुण और मात्रा जो हमारे देश में उपलब्ध है वो अन्य देशों में इस तरह की क्वांटिटी और क्वालिटी और वो रिसोर्सेस यानी संसाधन भी उपलब्ध नहीं है। तो क्या करती है हमारी देश, इन वस्तुओं को निर्यात करती है, जिससे कि क्या होता है, इस तरह का INTERNATIONAL BUSINESS शुरू होता है। इसी तरीके से आप देखेंगे कि कई ऐसे देश हैं जो, अ, जो एक्सपर्ट टेक्नोलॉजी से, अ, भरे हुए हैं, मतलब वहाँ पे ऐसी टेक्नोलॉजीज़ यूज़ की जाती है जो कि आज हमारे देश में उन टेक्नोलॉजीज़ को अभी बनाना शुरू नहीं किया गया या उस पर वर्किंग शुरू हुई है, हम ऐसे कह सकते हैं। लेकिन ऐसे कुछ देश हैं जो कि टेक्निकली बहुत स्ट्रॉन्ग हैं, तो वो क्या करते हैं, अपने इन छोटी टेक्नोलॉजीज़ को यूज़ करके अपने द्वारा या अपने देश को आगे बढ़ाने की कोशिश करते हैं। और वो इस तरह ये कोशिश कैसे करेंगे, ये कोशिश वो इस इंटरनेशनल बिजनेस के थ्रू करता है। जैसे कि फॉर एग्जांपल हम कह सकते हैं कि हम मोबाइल फ़ोन का एक उदाहरण ले लें तो उसमें जो चिप आती है, उसके जो छोटे छोटे टेक्निकल या हम कह सकते हैं टेक्निकल पार्ट्स होते हैं, वो हो सकता है सारे पार्ट्स किसी एक देश में ना मिले। और कुछ ऐसे देश हैं, चाहे वो चाइना हो, जापान हो, ये जो देश हैं इन छोटे-छोटे जो टेक्निकल हम कह सकते हैं पार्ट्स को, चाहे वो टेलीविज़न का हो चाहे मोबाइल का हो, इनके पार्ट्स को डेवलप करती हैं, मैन्युफैक्चर करती हैं, बनाती हैं। तो ये इस तरीके से इन अपने टेक्नोलॉजी का उपयोग करके वो क्या करती हैं, अंतर्राष्ट्रीय व्यवसाय करती हैं। इसी तरह अगर आप देखें कि कई ऐसे देश हैं जहाँ पर तेलों की खानें पाई जाती हैं, जैसे पेट्रोल की, डीजल की, तो ये देश क्या करते हैं, उस पर व्यवसाय करते हैं। तो इस तरीके से हम कह सकते हैं कि जो अंतर्राष्ट्रीय व्यवसाय है बहुत ज़्यादा डिपेंड करती है उन प्राकृतिक संसाधनों पर जो कि उस देश के वातावरण में और भूस्थल में हम कह सकते हैं या भौगोलिक रूप से वहाँ पर विद्यमान होती है। तो हमने अंतर्राष्ट्रीय व्यवसाय के एक इंट्रोडक्शन को जाना है कि अंतर्राष्ट्रीय व्यवसाय किस बेसिस पे काम करता है और क्या हो सकता है। आइए अब इसके अर्थ को और अच्छी तरीके से समझने की कोशिश करते हैं। इसमें हम देखते हैं कि अगर अंतर्राष्ट्रीय व्यवसाय को हमने जैसे जाना तो हमने ये समझा कि अंतर्राष्ट्रीय व्यवसाय क्या है कि जब विभिन्न देश हैं वो क्या करते हैं, व्यापारियों के मध्य, विभिन्न देश के जो व्यापारियों के मध्य विभिन्न व्यावसायिक क्रियाएं होती हैं, बाह्य क्रियाएं होती हैं, तो यहाँ पर क्या होता है, अंतर्राष्ट्रीय व्यवसाय होता है। अब हम इसे ऐसा बाह्य क्यों कह रहे हैं, क्योंकि एक देश दूसरे देश के साथ व्यवसाय कर रहा है, इसलिए हम इसे बाह्य कह रहे हैं। इसके विपरीत हमने इंटरनल ट्रेडिंग की बात की थी, वहाँ आंतरिक व्यवसाय की बात की थी, तो वहाँ पे हम उसे आंतरिक इसलिए कह रहे थे क्योंकि वो देश के अंदर ही हो रही थी। अब क्योंकि ये व्यवसाय जो है देश के बाहर है, इसीलिए इस तरीके के व्यवसाय को हम क्या कह रहे हैं, अंतर्राष्ट्रीय व्यवसाय या बाह्य व्यवसाय या बाह्य व्यापार भी कह रहे हैं। अगर हम इसे और अच्छी तरीके से जानने की कोशिश करना चाहते हैं तो आइए कुछ परिभाषाओं के माध्यम से इसे हम और अच्छी तरीके से जानते हैं और समझते हैं। जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, ये जो परिभाषा है स्टीफनसन ने दी हुई है। उनके अनुसार अंतर्राष्ट्रीय व्यवसाय से आशय उस व्यापार से है जो एक देश की सीमाएं पार कर जाता है। उसी तरीके से एक और परिभाषा को देखते हैं।
जो डॉक्टर ए एम अग्रवाल ने दी है, उनके अनुसार विदेशी व्यापार से आशय ऐसे व्यापार से है जो एक देश दूसरे देश से संपन्न करता है। तो अगर हम इस मीनिंग को जानने के बाद और इस डेफिनेशन जो परिभाषाएँ हमने दो देखी, अगर उनको पढ़कर समझकर निष्कर्ष निकाले तो हम कह सकते हैं कि जो अंतर्राष्ट्रीय व्यवसाय है उसको हम इस तरीके से समझ सकते हैं कि ये एक प्रकार का व्यापार है जो कि देश की सीमाओं के पार किया जाता है। सिंपल सा कॉन्सेप्ट है। तो इस तरीके से हमने जो है अंतर्राष्ट्रीय व्यवसाय के कॉन्सेप्ट को जाना है, उसकी मीनिंग को जाना है कुछ परिभाषाओं के माध्यम के साथ। आइए अब आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि अंतर्राष्ट्रीय व्यवसाय की प्रकृति क्या है। Nature of international business. Nature of international business को समझेंगे तो हम इन्हें कुछ बिंदुओं के माध्यम से समझने की कोशिश करेंगे। जैसे कि पहला बिंदु आपके स्क्रीन पर दिख रहा है, उस अनुसार ये जो होता है दो देशों की भागीदारी होती है इसमें। सिंपल सा कॉन्सेप्ट है जो अभी तक मैं चर्चा कर रही थी कि जो INTERNATIONAL BUSINESS होता है इनमें कम से कम दो देश सम्मिलित होते हैं। अब ये दो देश कैसे हो सकते हैं? ये दो देश जो होते हैं वो टोटली क्या करते हैं, श्रम विभाजन पर और स्पेशलाइजेशन पर वर्क करते हैं। अब कैसे वर्क करते हैं, जैसे कि मैंने आपको बताया कि अगर एक देश में कुछ चीज़ें सस्ती मिल रही हैं और उनसे ज़्यादा मात्रा में अच्छी क्वालिटी का अंतिम उत्पाद बनाया जा रहा है तो वह उसको क्या करेगा, उसका उत्पादन बड़ी मात्रा में करेगा और उस देश को क्या करेगा, निर्यात करेगा, जिससे कि जिस देश में उस चीज़ की कमी होगी और जिस देश से उसको अच्छी मात्रा में लाभ प्राप्त होगा। साथ ही साथ वो यह भी कोशिश करेगा कि उस देश से उस देश की कुछ ऐसी चीज़, यूनिक चीज़ जो हमारे देश में या जिस देश से निर्यात किया गया है अपने देश में वो आयात करे, ताकि जो ये कमी की संभावनाएँ उत्पन्न होती है, क्योंकि अगर हम ग्लोबली बात करें तो हर देश में हर वस्तु की हर सेवा की आवश्यकता है, क्योंकि आज हमारा जो INTERNATIONAL BUSINESS है उसने हमारे पूरे वर्ल्ड को एक ग्लोबल विलेज में कन्वर्ट करके रख दिया है या बदल के रख दिया है, आप कह सकते हैं। तो इस तरीके से पहला जो पहली प्रकृति है ये स्पष्ट होती है कि इसमें दो देशों की भागीदारी का होना आवश्यक है। दूसरी चीज़ है, दूसरा बिंदु आप देख रहे हैं, अनेक आधार होते हैं। बिल्कुल सही है, इनके अनेक आधार होते हैं। पहला तो मैंने आपको बताया कि प्राकृतिक संसाधन। दूसरी चीज़ें होती हैं कि आप किसी, अम, मान लीजिए कोई एक ए कंट्री है या ए देश है, वो बी देश में जा कर के अपनी मैन्युफैक्चरिंग यूनिट को सेटअप करता है और वहाँ पर जा कर के वो वहाँ से जो रॉ मटेरियल अवेलेबल है उसका उपयोग करता है या कच्चा माल उपलब्ध है उसका उपयोग करता है और बी देश में जा कर के अपने प्लांट सेटअप करके सस्ते दामों पर क्या करता है या कम दामों पर एक अच्छी क्वालिटी का प्रोडक्ट बनाता है। इससे वो दो लोगों को मदद कर रहा है। देखिए, एक तो वो अपने देश को फाइनेंशियली भी मदद कर रहा है, क्योंकि फाइनली जो फंड जनरेट होगा वो अपने देश आएगा, और दूसरी चीज़ क्योंकि उसकी क्वांटिटी और क्वालिटी, स्पेशली क्वालिटी बहुत अच्छी है, क्योंकि रॉ मटेरियल बहुत अच्छा है। चूँकि उस देश ने अभी तक उस रॉ मटेरियल को उपयोग करके अच्छी आ, मात्रा में या अच्छी तरीके से उपयोग करके वो फाइनल गुड या अंतिम उत्पाद नहीं बनाया था, तो ए देश ने क्या किया कि वहाँ प्लांट बनाया और उस मैन्युफैक्चरिंग यूनिट में उस रॉ मटेरियल या कच्चे माल का उपयोग करके उसने क्या किया, एक अच्छी क्वालिटी का प्रोडक्ट बनाया, जिससे वो क्या कर रहा है, उस बी देश को भी सर्व कर रहा है और बी देश से जो इनकम हो रही उसको अपने देश में ला रहा है। साथ ही साथ वो प्रोडक्ट की कुछ मात्रा को जो है अपने देश में भी भेज रहा है। तो इस स्थिति में इसके अनेक आधार हो सकते हैं, हम कह सकते हैं। तीसरा बिंदु जो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं वो कुछ इस प्रकार है, सरकारी हस्तक्षेप। बिल्कुल सही बात है, ये जो इंटरनेशनल बिजनेस होता है इसमें कई प्रकार के सरकारी हस्तक्षेप होते हैं, क्योंकि कई प्रकार के खतरे हमेशा बढ़ बने रहते हैं। हाँ, जैसे कि आप जानते हैं कि अब जब सारे बिजनेस हो रहे हैं वो बॉर्डर क्रॉस करके हो रहे हैं, तो यहाँ पर जो है देश की सुरक्षा के साथ साथ देशवासियों के स्वास्थ्य का भी ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है। तो यहाँ पर ऐसे कई सरकारी हस्तक्षेप होते हैं कि किस तरीके के बिजनेस को किस किन दायरों में बांधा जाए, किस तरीके के नियम कानूनों को उन पर क्या लगाया जाए जिससे कि जो बिजनेस हो रहा है वो सही तरीके से हो और इसमें देश को नुकसान ना हो। तो ये जो सरकारी हस्तक्षेप होते हैं ये न केवल एक देश के द्वारा होते हैं बल्कि उन देशों के द्वारा होते हैं जो एक दूसरे के साथ अंतर्राष्ट्रीय व्यापार करें, मतलब दोनों देशों के अपने अपने सरकारी हस्तक्षेप होंगे। अब इस तीसरे पॉइंट को समझने के बाद हम चौथे पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं। चौथा पॉइंट या चौथा बिंदु कहता है कि विदेशी मुद्रा में भुगतान। बच्चों, हर देश की करेंसी अलग-अलग होती है। हमारा देश में जो आप करेंसी बहुत अच्छी तरीके से जानते हैं, रुपया चलता है, लेकिन वहीं आप यूएस का देखें तो डॉलर चलता है, और भी कई देशों की अलग-अलग करेंसीज हैं। तब जब ये इंटरनेशनल बिजनेस की बात करें तो जब फंड जो है दूसरे देश जाएगा तो वो फंड जो होता है उस करेंसी में कन्वर्ट होता है, ठीक है। तो इस तरीके से विदेशी मुद्रा में भुगतान होता है। मतलब मान लीजिए डॉलर के रूप में अगर कोई फंड हमारे देश में आ रहा है तो वो डॉलर के रूप में आएगा, लेकिन यहाँ पर वो किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, रुपए में कन्वर्ट हो जाएगा। तो इस तरीके से हम कह सकते हैं कि ये चौथी प्रकृति है अंतर्राष्ट्रीय व्यवसाय की। आगे बढ़ते हैं, अगला जो है अगली प्रकृति है भाषा भेद। बिल्कुल सही बात है, हर देश की अपनी एक अलग भाषा है। हम हिंदी बोलते हैं, आप इवन हमारे देश में ही देखिए कितनी अलग-अलग तरीकों की या विभिन्न भाषाओं को बोला जाता है। आप देखिए महाराष्ट्र में अलग मराठी चलती है, कर्नाटक में कन्नड़ चलती है, मलयालम चलती है, तेलुगु चलती है और हरियाणवी चलती है, पंजाबी चलती है। ऐसी कई भाषाएँ हैं जो अलग-अलग स्टेट्स में अलग-अलग चलती हैं। तो जब हमारे ही देश में भाषाओं में इतने भेद हैं, तो अगर हम इन अंतर्राष्ट्रीय या INTERNATIONAL BUSINESS की बात करें तो वहाँ पर अगर हम देखें तो हर अपने देश की एक इंडिविजुअल लैंग्वेज या भाषा होती है। तो वहाँ पे बिज़नेस के दौरान उन लैंग्वेजेस को जानना, उनकी बारीकियों को जानना, वो समझना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि कोई भी बिज़नेस शुरू करने से पहले उस भाषा पर अच्छे पकड़ होना चाहिए। क्योंकि कोई भी बिज़नेस करने से पहले क्या होता है, एक कॉन्ट्रैक्ट, म्यूचुअल कॉन्ट्रैक्ट बनता है। इस कॉन्ट्रैक्ट में हो सकता है कि ये जो कॉन्ट्रैक्ट होगा वो विदेशी भाषा में हो, जिसके साथ एक देश दूसरे देश के साथ कर रहा है। लेकिन ऐसा भी हो सकता है कि एक देश को दूसरे देश की भाषा न आए, लेकिन इस स्थिति में क्या होता है, बिजनेस करना मुश्किल हो जाता है। तो इस स्थिति में आप अक्सर, आप लोगों ने सुना होगा कि भाषा भेद को दूर करने के लिए इनके कई लैंग्वेज स्पेशलिस्ट हायर किए जाते हैं और ये जो स्पेशलिस्ट होते हैं केवल लैंग्वेज पे ही इनकी कमांड नहीं होती, बल्कि बिजनेस पे, INTERNATIONAL BUSINESS पे भी इनकी कमांड होती है, क्योंकि वो उन सारे नियम कानूनों को साथ में कॉन्ट्रैक्ट्स में कौन-कौन सी चीज़ें होनी चाहिए, कौन-कौन सी चीज़ें नहीं होनी चाहिए, इन सभी का ज्ञान होता है। तो यहाँ पर भाषा भेद भी एक प्रकृति की तरह काम करता है। आगे बढ़ते हैं, अगली जो छठवीं प्रकृति है वो है अपेक्षाकृत अधिक जोखिम। जैसे कि मैंने आपको बताया, अगर नेचुरल रिसोर्सेज की ही बात करें तो जब वस्तुएँ फाइनल गुड या अंतिम उत्पाद की बात कर रहे हैं तो एक देश से दूसरे देश आ रही है तो वो किस तरीके से आ रही है, है ना। रोडवेज से तो आएगी नहीं, तो या तो वो जहाज़ों से आएगी या हवाई मार्ग से आएगी, तो वहाँ पे उसके टूट फूट का खतरा बना रहता है। इसके अलावा भी आप कह सकते हैं कि धोखाधड़ी का कहीं ना कहीं थोड़ा ना थोड़ा खतरा बना रहता है, या उसकी कॉस्ट की कहीं, कहीं ना कहीं खतरा बना रहता है। तो ये जो छोटे-छोटे जोखिम हैं वो कहीं ना कहीं अपेक्षाकृत अधिक मात्रा में बने रहते हैं। हम अंतिम प्रकृति की ओर बढ़ते हैं और अंतिम प्रकृति है विश्वव्यापी व्यापार क्षेत्र। बिल्कुल ये जो INTERNATIONAL BUSINESS है या अंतर्राष्ट्रीय व्यवसाय है, ये एक विश्वव्यापी व्यापार क्षेत्र की तरह कार्य करता है, क्योंकि यहाँ पर अलग-अलग देश एक दूसरे के साथ बाह्य रूप से व्यापार करते हैं। तो इसे जैसे मैंने आपको बताया कि पूरे ग्लोब को या अंतर्राष्ट्रीय तौर पर हर देश को मिला करके एक ग्लोबल विलेज में कन्वर्ट कर दिया गया है और इसी बेसिस पे क्या हो रहा है, अंतर्राष्ट्रीय व्यवसाय हो रहा है। तो इस तरीके से हमने अंतर्राष्ट्रीय व्यवसाय के कॉन्सेप्ट, मीनिंग, डेफिनेशन और उसकी नेचर यानी प्रकृति को जाना है। आइए अब हम आगे बढ़ते हैं और आंतरिक व्यापार और बाह्य जो या अंतर्राष्ट्रीय व्यवसाय है उसके बीच के अंतर को जानते हैं।
आंतरिक व्यापार तथा बाह्य तथा अंतर्राष्ट्रीय व्यवसाय में अंतर। अंतर का पहला आधार हम कार्यक्षेत्र लेते हैं। तो आंतरिक व्यापार को अगर हम देखें तो यह व्यापार किसी भी देश के राजनीतिक सीमाओं के अंदर ही किया जाता है। बाह्य व्यापार को देखें तो यह व्यापार दो या दो से अधिक विभिन्न सत्ताधारी देशों के मध्य किया जाता है। अंतर का दूसरा आधार औपचारिकताएँ लें तो आंतरिक व्यापार को देखें तो इस व्यापार में नाम मात्र की औपचारिकताएँ होती हैं और बाह्य व्यापार तथा अंतर्राष्ट्रीय व्यवसाय को देखें तो इस व्यापार में औपचारिकताएँ अधिक होती हैं। अंतर का तीसरा आधार प्रतिबंध लें तो इस व्यापार में प्रतिबंधों की संख्या बहुत कम रहती है। और बाह्य व्यापार में अगर हम देखें तो इस व्यापार में विभिन्न देशों में आयात निर्यात के संबंध में अनेक प्रतिबंध रहते हैं। अंतिम अंतर का चौथा आधार राजनैतिक प्रणालियाँ एवं जोखिम लें तो एक ही राजनैतिक प्रणाली से वास्ता होने से अपेक्षाकृत जोखिम कम रहता है और अनेक राजनैतिक प्रणालियों से वास्ता होने से जोखिम बहुत अधिक रहता है। अंतर का आधार समय लें तो इस व्यवसाय में माल की मांग की पूर्ति कम समय में की जा सकती है और बाह्य व्यापार को अगर हम देखें तो इसमें मांग की पूर्ति करने में समय अधिक लगता है। व्यवसाय में प्रयुक्त मुद्रा अंतर का आधार छठवां लें तो घरेलू मुद्रा का प्रयोग किया जाता है और बाह्य व्यापार में अगर हम लें तो एक से अधिक देशों की मुद्रा का प्रयोग किया जाता है। अंतर का सातवां आधार मूल्य स्तर लें तो आंतरिक व्यापार में अगर हम देखें तो पूरे देश में एक सा मूल्य स्तर रहने से मुद्रा की क्रय शक्ति का लाभ समान प्रभाव रहता है। और बाह्य व्यापार को अगर हम देखें तो विभिन्न देशों में विभिन्न मूल्य स्तर उनका प्रभाव अंतर्राष्ट्रीय व्यापार पर पड़ता है। अंतर का आठवां आधार नियम एवं नीतियां लें तो एक ही देश में नियमों एवं नीतियों से संबंध होता है और बाह्य व्यापार में अगर हम देखें तो अनेक देशों में नियमों एवं नीतियों से संबंध होता है।
अंतर का नौवां आधार ग्राहकों की प्रकृति लें तो ग्राहकों की प्रकृति में अपेक्षाकृत अधिक समरूपता होती है और ग्राहकों की प्रकृति में अपेक्षाकृत अधिक भिन्नता होती है बाह्य व्यापार में। तो बच्चों, इस तरीके से हमने आंतरिक व्यापार तथा बाह्य व्यवसाय में अंतर को जाना।